हेलो एवरीवन, आप सभी का Science Foundation के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत है। और आज की अपनी zoology की क्लास है फर्स्ट सेमेस्टर की, ठीक है, बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर की। और इसके अंदर अपन देखने वाले हैं लाइसोसोम के बारे में, माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में, क्योंकि हमने इससे पहले की जो क्लास थी उसके अंदर देखा गोल्जी बॉडी और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में। आज की क्लास के अंदर जो टॉपिक है सेकंड माइटोकॉन्ड्रिया, वो आपके एग्जाम की दृष्टि से काफी इंपॉर्टेंट है। और उस टॉपिक को यहां पर zoology के अंदर आप थोड़ा सा बेसिक कवर करेंगे, बाकी बॉटनी के अंदर उस टॉपिक में विस्तार से बात करेंगे, ठीक है। तो देखो, लाइसोसोम के बारे में अपन सबसे पहले पढ़ेंगे लाइसोसोम, ठीक है, लाइसोसोम के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहला लाइसोसोम को समझने से पहले, अगर आपने पहले की क्लास नहीं ली है, कोशिका, फिर कोशिका के बाद उसके प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका में अंतर, फिर उसके बाद में कोशिकांग दोहरी झिल्ली युक्त, एकल झिल्ली युक्त और झिल्ली रहित, और फिर उसके बाद में अपन आए हैं कोशिकांगों के ऊपर। तो उन क्लासों को लो और फिर अपने को ये क्लास देखनी। देखो, सबसे पहले तो जो यह एक पॉलीमॉर्फिक कोशिकांग है, अर्थात बहुरूपी, और इसको इंग्लिश में बोलते हैं पॉलीमॉर्फिक कोशिकांग। यह एक बहुरूपी कोशिकांग है। और एक क्वेश्चन मैं आपसे यहां पर पूछूंगा कि मेरे को बताना है कि लाइसोसोम जो है ये एकल झिल्ली युक्त कोशिकांग है या फिर झिल्ली रहित कोशिकांग है या फिर दोहरी झिल्ली युक्त कोशिकांग है। इस क्वेश्चन का जवाब आप मेरे को दोगे, ठीक है। अब देखो, बात करें, यह कोशिका का डाइजेस्टिव सिस्टम बनाता है। गोल्जी, ये सॉरी लाइसोसोम जो होता है ये क्या होता है, कोशिका का पाचन तंत्र बनाता है। क्या करता है, कोशिका का पाचन तंत्र बनाता है, ठीक है। कोशिका का ही बनाएगा भाई, ये मत सोच लेना कि अपना पाचन तंत्र लाइसोसोम बनाता है, नहीं, सिर्फ कोशिका का पाचन तंत्र बनाता है क्या, लाइसोसोम, ठीक है। और जो ये पाचन तंत्र बनाता है तो भाई यहां पर समझ में आया पाचन, तो इसके अंदर पाचक एंजाइम है और वो 50 प्रकार से प्रकार के पाचक एंजाइम, 50 प्रकार के पाचक एंजाइम लाइसोसोम में पाए जाते हैं। ठीक है, 50 प्रकार के पाचक एंजाइम लाइसोसोम के अंदर पाए जाते हैं और ये लाइसोसोम कोशिका का पाचन तंत्र बनाता है और लाइसोसोम एक बहुरूपी कोशिका अंग है। ठीक है, ये आपके क्लियर है। नेक्स्ट मैं बात करूं कि जो 50 प्रकार के पाचक एंजाइम हैं ये एसिडिक होते हैं। ठीक है, कैसे होते हैं? एसिडिक होते हैं। और ये एसिडिक होते हैं तो भाई एसिडिक होते हैं और एसिडिक होते हैं ना तो भाई ये पीएच मान 5 पर बहुत अच्छे से कार्य करते हैं। ठीक है, कैसे होते हैं पाचक एंजाइम? एसिडिक होते हैं और पीएच मान 5 पर बहुत अच्छी तरीके से कार्य करते हैं। कोशिका के अंदर जो है पाचन का कार्य कौन करता है? लाइसोसोम करता है। और लाइसोसोम जो होता है इसको कोशिका की आत्मघाती थैली कहते हैं। और वो क्यों कहते हैं ये अपन आगे इसमें देखने वाले हैं। ठीक है, क्योंकि भाई पाचन एंजाइम तो है, पाचन तंत्र तो बना रहा है कोशिका के अंदर, परंतु अगर इसमें कुछ गड़बड़ी हो जाती है तो ये पूरी कोशिका को ही खा जाता है, पूरी कोशिका को ही नष्ट कर देता है, पूरी कोशिका का ही पाचन कर देता है। ठीक है, और वो किस तरीके से करता है ये अपन आगे क्लास में देखेंगे। उससे पहले देखें कि कोशिका का पाचन तंत्र लाइसोसोम बनाता है और 50 प्रकार के पाचक एंजाइम लाइसोसोम में पाए जाते हैं, जिनमें से एसिडिक मान जो एसिडिक होता है उस पर पीएच मान 5 पर जो है ये पाचक एंजाइम बहुत अच्छे तरीके से काम करते हैं। और मान लो ये पीएच मान ज्यादा चले जाए या फिर कम हो जाए, 5 से 6 हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं और 5 से 4 हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, परंतु इधर ये 7 चला गया और इधर ये 1 आ गया तो भाई साहब ये गड़बड़ी हो गई पीएच मान में, और ये गड़बड़ी हो गई तो ये जो लाइसोसोम है ये सभी लाइसोसोम किसी कारणवश एक साथ फट जाएं, और एक साथ कब फटेंगे, मान लो ये एक तो गड़बड़ ये हो गई, और कोई गड़बड़ हो जाए जिसके कारण लाइसोसोम एक साथ फट जाए सभी लाइसोसोम, तो ये क्या करते हैं, पूरी कोशिका को हो जाए तो ये पूरी कोशिका को नष्ट कर देते हैं, नष्ट कर देते हैं। और इसी वजह से कोशिका की आत्मघाती थैली लाइसोसोम को कहा जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। इसी कारणवश लाइसोसोम को कोशिका की आत्मघाती थैली कहा जाता है, ठीक है। अब अपन बात करेंगे, अपन ने पढ़ लिया लाइसोसोम के बारे में बेसिक सा। नेक्स्ट मैं बात करूं इसके कार्य, इसके कार्य क्या क्या है, वर्क लाइसोसोम के क्या क्या है। तो इंट्रासेल्युलर डाइजेशन का कार्य है एक तो कोशिका के अंदर पाचन, कोशिका के अंदर पाचन तंत्र या फिर पाचन करने का कार्य है, जिसको अपन इंग्लिश में बोल सकते हैं इंट्रासेलुलर डाइजेशन, ठीक है। नेक्स्ट है शरीर के या फिर कोशिका के मृत एवं पुराने कोशिकांगों को नष्ट करने का कार्य, ठीक है। नष्ट करने का कार्य भी कौन करता है, आपके लाइसोसोम करता है। अब देखो लाइसोसोम को बनाया है किसने, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, अपन ने पिछले क्लास में बात की, प्लस गोल्जी बॉडी, इन्होंने क्या किया, लाइसोसोम को बना तो दिया, और अगर भविष्य में ये दोनों ही काम नहीं करते हैं या फिर नष्ट हो जाते हैं तो इनका सफाया कौन कर देगा? लाइसोसोम कर देगा। ये तो भाई वो कहानी हो गई जैसे अपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा कि बाप को बेटा हटा रहा है या बाप को बेटा खत्म कर रहा है, मार रहा है, क्योंकि राजगद्दी के लिए। परंतु यहां पर राजगद्दी के लिए लाइसोसोम नहीं मार रहा है इनको, लाइसोसोम इसलिए मार रहा है कि बेटा तुम्हारा कोई काम नहीं है। हालांकि रिश्ते में तो ये गोल्जी बॉडी और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम लाइसोसोम के बाप लगे, परंतु यहां पर हिस्ट्री दोहराई जा रही है। उन्होंने जैसे आपने पढ़ा होगा कुंभा है, और कुंभा की हत्या जो है उदय ने की थी, शायद हिस्ट्री का इतना अनुभव भी नहीं है, और उदय उसका बेटा था, ठीक है। उसी तरीके से उदा, हाँ कंफर्म हो गया। देखो कुंभा की हत्या जो किसने की थी? उदा ने की थी, और उदा इसका क्या था? बेटा था। अब यहां पर मान लो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्जी बॉडी लाइसोसोम के पिता ही हुए एक तरीके से, क्योंकि ये दोनों मिलकर लाइसोसोम बना रहे। और भविष्य में अगर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्जी बॉडी का काम खत्म हो जाता है, नष्ट हो जाते हैं, तो इनको कोशिका से सफाया करने का काम कौन करेगा? लाइसोसोम करेगा। और मान लो किसी कारणवश लाइसोसोम, सभी लाइसोसोम एक साथ पट जाएं या फिर फट जाएं, तो वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्जी बॉडी के साथ साथ पूरी कोशिका को भी क्या कर देंगे? नष्ट कर देंगे। इसी वजह से लाइसोसोम को कोशिका की आत्मघाती थैली कहा जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। क्लियर है यहां तक? इसके कार्य अपन ने देखे, कोशिका के अंदर पाचन तंत्र या फिर पाचन करने का कार्य करता है, शरीर के कोशिका के मृत, शरीर के या फिर कोशिका के मृत एवं पुराने कोशिकाओं को नष्ट करता है, ठीक है। नेक्स्ट मैं बात करूं एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन अर्थात कोशिका के बाहर पाचन करना, ठीक है। नेक्स्ट इसका तीसरा कार्य है कोशिका के बाहर पाचन करना। कोशिका के बाहर भी क्या करते हैं? ये पाचन करते हैं, और वो किस तरीके से करते हैं देखो, जैसे मान लो किसी के फ्रैक्चर हुआ पैर के अंदर, ठीक है, पैर के अंदर क्या हो गया? फ्रैक्चर हो गया, यहां से पैर टूट गया। अब इसको क्या करते हैं, जैसे मान लो यहां पर से वापस से डॉक्टर के पास गए और डॉक्टर ने इसको क्या कर दिया, जोड़ दिया, ठीक है, इसको क्या कर दिया, जोड़ दिया, टांके लगा दिए यहां पर भाई।
अब इसके बाहर जैसे त्वचा की छोटी छोटी परत जो है इसके बाहर बनने लगती है, ठीक है। और इसको लाइसोसोम क्या करता है, कोशिका के बाहर इसको पाचन करता है, जिसको ये बिल्कुल बैलेंस में लेके आता है, ठीक है। इसको हटाने का कार्य करता है। तो ये कोशिका के बाहर भी पाचन करता है, कोशिका को एक शेप प्रदान करता है, ठीक है। तो ये आपके लाइसोसोम की कहानी है जो कि मैंने आपको बताई। और लाइसोसोम के बारे में ज्यादा कुछ है नहीं, नॉर्मल है। इसके बारे में और भी ज्यादा विस्तार से आपको पीडीएफ के अंदर मिलेगा। समझने वाली चीजें हैं जो मैंने यहाँ पे समझा दी, ठीक है। थोड़ा बहुत आप एक्स्ट्रा पीडीएफ से देख के क्लियर कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट मैं बात करूं माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। नेक्स्ट अपना कोशिकांग है क्या, माइटोकॉन्ड्रिया, जिसके बारे में अपन बात करने वाले हैं, ठीक है। अब माइटोकॉन्ड्रिया आप सभी को पता है कि कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। ये पहली क्लास से पढ़ते आ रहे हैं अपन, 6 क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। अब वो पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया को क्यों कहते हैं, क्योंकि एटीपी के रूप, जो एटीपी है वो संश्लेषित होती है, ठीक है। क्या होती है, संश्लेषित माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में अपन देखेंगे तो इसको सबसे पहले तो क्या बोलते हैं आपके, पावर हाउस ऑफ सेल, अर्थात कोशिका का पावर हाउस कहते हैं, क्योंकि एटीपी के रूप में यहां पर क्या होती है, एटीपी का संश्लेषण या फिर एटीपी का स्टोर होता है। क्या होता है, स्टोर होता है। एटीपी की फुल फॉर्म होती है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक। एटीपी की फुल फॉर्म होती है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। अब आपसे मैं यहां पर पूछूंगा कि एड्स की फुल फॉर्म, एड्स की फुल फॉर्म आपको बतानी है, ठीक है, ये जरूर बताना। मैं देखता हूं कि कौन कौन से स्टूडेंट क्लास को लेते हैं, बाकी ऐसे ही छोड़ रहे हैं, ठीक है। एड्स की फुल फॉर्म आपको बतानी है, एटीपी की मैंने बताया। Power house of cell mitochondria को कहा जाता है क्योंकि यहां पर एटीपी के रूप में ऊर्जा संश्लेषित होती है, और वो जो ऊर्जा होती है, ये ऊर्जा है, ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर रहती है, ध्यान रखना। और इसकी फुल फॉर्म होती है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और आपको पता है कि सबसे सक्रिय कोशिकांग, सबसे सक्रिय कोशिकांग माइटोकॉन्ड्रिया होता है। सबसे सक्रिय कोशिकांग माइटोकॉन्ड्रिया होता है, क्योंकि देखो पहला कारण तो इसके अंदर क्या होता है कि रेस्पिरेशन चलता है, अर्थात जो माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट कोशिका के एकमात्र कोशिकांग होते हैं जिनके पास खुद का डीएनए होता है। क्या होता है? खुद का डीएनए होता है, ठीक है। क्या होता है? खुद का डीएनए होता है माइटोकॉन्ड्रिया के पास। और ये क्या होते हैं? रेस्पिरेशन चलती है इनके अंदर, डीएनए होता है, रेस्पिरेशन चलती है, तो इस वजह से ये क्या होते हैं? सबसे सक्रिय कोशिकांग होते हैं, ठीक है। अपन इसके अंदर zoology के अंदर इसको थोड़ा बेसिक से देखेंगे, बाकी विस्तार से अपन देखेंगे इसके बारे में बॉटनी में, ठीक है। देखो नेक्स्ट अर्ध स्वायत्त कोशिकांग होता है, ठीक है, अर्ध स्वायत्त। अब ये अर्ध स्वायत्त कोशिकांग होता है तो अर्ध स्वायत्त का मतलब क्या है ये समझना है। अर्ध स्वायत्त का मतलब होता है कि ये स्वयं के आधे काम खुद करता है भाई, दूसरे पर डिपेंड नहीं होता, खुद करता है। इस वजह से ये क्या होता है, अर्ध स्वायत्त कोशिकांग होता है, सबसे सक्रिय कोशिकांग होता है, क्योंकि इसके पास स्वयं का तो डीएनए है, और वो डीएनए कैसा होगा, डीएस सर्कुलर डीएनए होगा। कैसा होगा, डीएस सर्कुलर डीएनए इसके अंदर पाया जाता है। खुद में इसमें क्या होता है, रेस्पिरेशन चलता है, अर्थात श्वसन की क्रिया होती है। और स्वायत्त अर्ध स्वायत्त कोशिकांग होता है क्योंकि स्वयं के आधे काम खुद करता है, ठीक है। और इसको अपन बोल सकते हैं कोशिका के अंदर कोशिका कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका के अंदर कोशिका कहा जाता है, कोशिका के अंदर कोशिका इसे कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करूं इसके डायग्राम की। डायग्राम के बारे में कोई चर्चा नहीं करेगा क्योंकि डायग्राम है थोड़ा सा कमजोर है अपना, ठीक है। ये हो गई बाहरी झिल्ली, और अपन ने पढ़ा था कि माइटोकॉन्ड्रिया दोहरी झिल्ली युक्त होता है, तो दोहरी झिल्ली, दो झिल्ली यहां पर अपन को देख ली। ये हो गई आंतरिक झिल्ली, ठीक है। ये हो गई बाहरी झिल्ली, ये हो गई आंतरिक झिल्ली। और अपन देखें इसके अंदर क्रिस्टी और एक मैट्रिक्स, मैट्रिक्स और ये क्रिस्टी, और इनके अंदर भाई खुद का राइबोसोम भी होता है। ये हो गया राइबोसोम और इनके अंदर डीएनए, ये हो गया डीएनए। और कैसा डीएनए रहेगा, डीएस सर्कुलर डीएनए इनके अंदर पाया जाएगा, ठीक है। तो ये इसका नॉर्मल सा चित्र है, बाकी आप पीडीएफ में देख लेना, फुल चित्र आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट मैं बात करूं इसके कार्य, ये अपन ने पढ़ लिया थोड़ा सा माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में बेसिक। अब अपन बात करेंगे इसके कार्य के बारे में, ठीक है। क्या देखेंगे, इसके कार्य। देखो जो कोशिका के अंदर श्वसन होते हैं ना, वो मुख्यतः यहीं चलता है, ठीक है। कार्य में जैसे कोशिकीय श्वसन मुख्यतः यही चलता है। कोशिका के अंदर जो श्वसन होता है वो मुख्यतः यही चलता है। और नेक्स्ट मैं बात करूं एटीपी का प्रोडक्शन एवं एटीपी का स्टोरेज भी यही होता है। ये तो अपन ने बता दिया भाई एटीपी का प्रोडक्शन और एटीपी का स्टोर भी क्या होता है, यहीं पे होता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंतर्गत। नेक्स्ट, इसको एनर्जी करेंसी ऑफ सेल भी कहा जाता है। एटीपी को क्या कहा जाता है, एनर्जी करेंसी ऑफ सेल कहा जाता है। भाई ये Zoology अपन पढ़ रहे हैं, इस वजह से मैं माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में नॉर्मली बात कर रहा हूं, अपन बॉटनी के अंदर इसका बारे में विस्तार से बात करेंगे, ठीक है। इस वजह से थोड़ा सा बेसिक सा मैं यहां पर बता रहा हूं आपको, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अब अपन पढ़ेंगे माइटोकॉन्ड्रिया के बाद अगला कोशिकांग अपना आता है सेंट्रोसोम, जो कि मैंने आपको बताया था, और ये एग्जाम में आ भी जाता है कभी कभार, सेंट्रोसोम के बारे में पूछ लिया जाता है। बाकी माइटोकॉन्ड्रिया को अच्छे से पढ़ना है जो अपन बॉटनी के अंदर देखेंगे, ठीक है। अब अपन पढ़ेंगे सेंट्रोसोम, सेंट्रोसोम के बारे में। हाँ तो देखो सेंट्रोसोम जो कि आपके एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन हमसे पहले तो पूछा गया है नहीं, बाकी क्वेश्चन आ सकता है, इस वजह से इसका अपन थोड़ा सा बेसिक देखेंगे, ठीक है। बाकी इसके बारे में आपको जो है जो पीडीएफ देंगे उसके अंदर मिलेगा, ठीक है। पढ़ना सभी है, छोड़ना कुछ नहीं है, ठीक है। देखो सेंट्रोसोम जो होता है ये दो बेलनाकार संरचनाओं से मिलकर बना होता है। और जो वो दो बेलनाकार संरचनाएं होती है वो कौन कौन सी होती है, वो होती है सेंट्रियोल होती है। क्या होती है, यहां पर मैंने चित्र भी बनाया है, ये क्या होती है, सेंट्रियोल होती है, जो दो बेलनाकार संरचनाओं के रूप में इस तरीके से रहता है। और ये क्या करता है, ये आपके सेंट्रोसोम बनाता है, ठीक है। क्या करता है, सेंट्रोसोम बनाता है। नेक्स्ट मैं बात करूं कि सेंट्रोसोम में दोनों सेंट्रियोल एक दूसरे के समकोण पर स्थित होते हैं। ये जो दोनों सेंट्रियोल होते हैं ये जो दोनों सेंट्रियोल होते हैं ये क्या होते हैं, एक दूसरे के समकोण आकार पे होते हैं। क्या होते हैं, समकोण आकार पे होते हैं, अर्थात समकोणीय ये होते हैं। देखो आपने चित्र में भी देखा, समकोण आकार के ये होते हैं, ठीक है। और थोड़ा सा भाई आपके आवाज की प्रॉब्लम आएगी क्योंकि बाहर है जो काम चल रहा है रोड का, और इस वजह से बहुत प्रॉब्लम हो रही है क्लास बनाने में, तो थोड़ा सा मैनेज करो। बाकी आज मैं अपने सेंट्रोसोम को ही कवर कर लेते हैं, फिर नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। देखो एक दूसरे के समकोण पर स्थित होते हैं। नेक्स्ट मैं बात करूं, ये 9+0 के रूप में व्यवस्थित रहते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, 9+0 के रूप में व्यवस्थित होते हैं ये जो सेंट्रियोल होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इनके बारे में मैं बात करूं, यह कोशिका विभाजन को शुरू करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जो सेंट्रोसोम होता है कोशिका का विभाजन को शुरू करने में महत्वपूर्ण भूमिका आपके निभाता है, ठीक है। कोशिका विभाजन को शुरू करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। और कोशिका विभाजन के समय स्पाइंडल फाइबर्स के द्वारा यह गुणसूत्रों से जुड़ता है, ठीक है। सेंट्रोसोम क्या होता है, स्पाइंडल फाइबर्स के द्वारा कोशिका विभाजन में यह गुणसूत्रों से क्या होता है, जुड़ता है, ठीक है। तो सेंट्रोसोम की बस यही नॉर्मल सी आपके बेसिक थी जो अपन ने देख ली। आज आपकी क्लास बनाने में प्रॉब्लम हो रही है तो इस वजह से अपन इस क्लास को कल कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।